मेरे वाले जो पड़ोसी है, मेरा जो छिमे, मेरा जो अड़ोस पड़ोस में जो है अथवा मेरा जो कोई भी अपना रिश्तेदार है, उसके अंदर वो चीज़ आया। उदाहरण के रूप में मेरे अंदर, मेरे में बाइक नहीं है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, लेकिन पड़ोसी में अगर साइकिल भी आ गया तो अब ये जीने नहीं देता है। इसको कहते हैं मत्सर। प्राणनाथ जी ने देखा, अरे तू भी बहुत बढ़िया गुण है, अरे मत्सर तुझको कहाँ जाना है, तुझे जाना है भजन में बैठना है कि भजन में वो मुझसे आगे क्यों, मैं क्यों भजन में आगे नहीं हुई उससे, मेरी भक्ति उससे क्यों कम हो गई, मेरे भक्ति उससे आगे जाना चाहिए। इस तरह का सात्विक मत्सर अगर आ जाए, उसको प्राणनाथ जी ने सात्विक बना दिया, भजन में रख दिया, भक्ति में रख दिया, साधना में ला करके रख दिया, तो ये मत्सर भी धनी के पास पहुंचाती है। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की। तीसरा और एक हो गया अहम, मैं पना। अहम मैं, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, मैं फलना हूँ, मैं डिकना हूँ, मेरे बिना तो कौन करता है, ये मैंने किया है, ये मेरा है, ये जो मैं पना है, इसको कह दिया हम। ये जो मैं पना, इसके लिए तो प्राणनाथ जी ने खिलौत में भी बहुत बढ़िया तरीके से कह दिया, मैं बिना मैं मरे नहीं, मैं को मारना मैं से। प्राणनाथ जी ने सरल उपाय बता दिया कि ये जो मैं है ना, ये संसारिक मैं, ये जो छोटा मैं है, मैं संसार का हूँ, मैं फलना का पुत्र हूँ, मैं फलना ऑफिस का हाकिम हूँ, मैं फलने ऑफिस का ऑफिसर हूँ, जो भी ये संसारिक मैं है, प्राणनाथ जी ने उसको परम धाम का मैं ला करके ढक दिया कि अरे मैं तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की अंगना हूँ, मैं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के वो प-, 25 पक्ष दिव्य परम धाम में रमण करने वाली आत्मा हूँ, ये संसार का मेरा क्या घर है। प्राणनाथ जी ने उसको भी और बड़ी वाली जो मैं है उसको ला करके ढक दिया, छोटी वाली मैं तो अपने आप बड़ी मैं में कन्वर्ट हो गई। प्यारे सुंदर शाह जी, ये मैं भी बहुत बढ़िया गुण है, बहुत सारे गुण हैं, सहज स्वभाव, कल्पना। प्राणनाथ जी ने देखा कल्पना भी बहुत बढ़िया गुण है। कल्पना को जब प्राणनाथ जी ने जगाया, कल्पना करना ही है, हम थोड़ी देर भी कल्पना हमें सुख देती है।
थोड़ी कल्पना करें, हम बैठे बैठे सोचने लगे हम ऐसा घर बनाएंगे, ऐसा करेंगे, या हम फलने जगह घूमने जाएंगे। तो थोड़ी सी जब तक कल्पना में रहते तब तक तो सुख मिलता ही है। तो प्राणनाथ जी ने देखा अरे सुख भी लेना है, कल्पना का सुख तो संसार का, नींद का, नस्वंत जगत का सुख क्यों लेते हो, उसका कल्पना क्यों करते हो। कल्पना भी करना हो तो जागृत का कल्पना करो। अभी हम परम धाम में बैठे हुए हैं, धनी से बात कर रहे हैं, धनी के साथ में सुखपाल में घूम रहे हैं, तख्तरवा में चढ़ कर के धनी के साथ घूम रहे हैं, धनी के साथ हम हौज कशर तालाब के अंदर गोते लगा रहे हैं, धनी के साथ हम पूरा पच्चीस पक्ष का भ्रमण कर रहे हैं। वो जागृत का कल्पना करो। प्राणनाथ जी ने कल्पना को भी उठा करके पच्चीस पक्ष में डाल दिया। प्यारे सुंदर शाह जी देखिए, वो कल्पना भी हमें क्षण भर भी हो, नश्वर जगत में भी हो, वो जागृत का सुख, जागृत का आनंद देती है। इसको भी प्राणनाथ जी ने बढ़िया साधन बनाया। और इसको साधन बनाने के बाद, इसको जगाने के बाद प्राणनाथ जी कहते हैं, अब कर्मन तू हो कल्पना कर सेवा मोहि विचार, धाम धनी मोहे मिले माया में, लाभ लेहूं माहे शरीर। ये कल्पना अब तो जागृत हो गई, अब तो जग गई, जगने के बाद अब तू आलसी मत हो जाना, अब तू कर्मी हो जा, कर्म करने लग जा। और कर्म किस तरह का कर, तू कैसे कर्म कर, तो प्राणनाथ जी ने कल्पना को सेवा में लगा दिया। तो सेवा की कार्य कर, सेवा की कल्पना कर। प्यारे भक्त वृंद सुंदर साथ जी, सेवा तो हर कोई करता है, ऐसे भी संसार में भी ये चला है, नर सेवा ही नारायण सेवा। सेवा सेवा का भी प्राणनाथ जी भेद बताते हैं, सेवा नी सेवा दाखू सार। सेवा तो करते हैं, नर सेवा करना अथवा जो भी हो, कबूतर को दाना देना, भूखे को भोजन देना, नंगे को वस्त्र देना, ये भी एक सेवा है। लेकिन ये जो सेवा है एक ऐसा सेवा है, एक ऐसी सेवा है, इसके लिए कहते हैं प्राणनाथ जी कि ये जो सेवा है, ये सेवा तो जीव को बस जमदंड का पार कराने वाला सेवा, जीव को जमदंड से पार कराने वाली सेवा। ये अगर सेवा का रुपया मोल है तो उसमें से लगभग दो पैसे भर का सेवा है ये। और उससे आगे प्राणनाथ जी कहते हैं, और एक उससे आगे की जो सेवा है उसको कहते हैं आध्यात्मिक सेवा, कि लोगों को अध्यात्म के तरफ अग्रसर करना, अध्यात्म के तरफ प्रेषित करना, ये सेवा जो है, ये सेवा रूपे में चाराना बराबर का सेवा है प्राणनाथ जी। और उससे आगे उठ करके कहते हैं कि जो संसार में ईश्वरीय आत्मा जो ईश्वर धाम से आई, अक्षर धाम से आई हुई है, उन ईश्वरीय आत्मा को उनके लक्ष्य तक पहुंचाना, उनके संबंधी तक पहुंचाना, ये सेवा में आठ आना बराबर का सेवा है।
और प्राणनाथ जी उससे भी आगे श्रेष्ठ सेवा बताते हैं, वो ब्रह्म आत्मा को मूल विलावा तक पहुंचाने की अगर हम सेवा करते हैं तो ये पूरा का पूरा रुपया बराबर का सेवा है। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की। तो प्यारे सुंदर साथ जी, और बहुत सारे गुण हैं, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स प्राणनाथ जी आगे बताते हैं, वैर, राग, स्वाद, क्रोध, और होते होते एक सबसे बढ़िया साधन है मन। मन जो साधन है उसको प्राणनाथ जी ने देखा, ये मन जो है ये तो चाक चकरड़ा, ये मन कभी भी स्थिर रहता नहीं, ये तो चलता ही रहता है, मचलता ही रहता है ये मन। अर्जुन ने भी कहा भगवान को कि हे भगवान, ये जो हमारा मन है ये बहुत ही चंचल है, चंचलम ही मन कृष्ण प्रमाति बलवदृढ़म, ये इतना बलवत है इसको रोका नहीं जा सकता है। कैसे इस मन को भजन में लगाए, भक्ति में कैसे लगाए? तो भगवान ने कहा कि अरे इसको रोको। तो अर्जुन कहता है कि हे प्रभु, अगर कोई वायु को रोकना संभव हो जाए, वायु रिव सुदुष्कर, लेकिन ये मन रोकता नहीं, रुकता नहीं, ये टिकता नहीं है। प्राणनाथ जी ने देखा तो ये मन तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि शास्त्र में ही कहा है मन एव मनुष्याणाम साधना बंध मोक्षयो, ये मन ही एक ऐसा साधन है जिसके जरिए बंधन को भी प्राप्त कर सकता है जीव और मोक्ष को भी प्राप्त कर सकता है जीव। ये मन तो बढ़िया साधन है। हमारे गुरुजी कहते रहते ना, वो ताला का दो डायरेक्शन, एक तरफ घुमाओ तो बंद होता है, दूसरे तरफ घुमाओ तो खुल जाता है। ये मन भी ऐसा ही है। प्राणनाथ जी ने देखा इसको संसार के तरफ घुमाओ तो दरवाजा बंद कर दिया, इसको अगर परमधाम के तरफ, परमात्मा के तरफ घुमाओ तो दरवाजा खोल दिया। ये तो बढ़िया साधन है, ये रुकता नहीं है। तो प्राणनाथ जी ने इसको भी क्या कर दिया, परमधाम की ओर घुमा दिया। अरे मन तो कितना उसको प्रेरित किया, उसको प्राणनाथ जी ने शाबाशी दिया और उसको कहते अरे तेरे में बढ़िया गुण है मन, तू इतना घूमता है, तू तो रुकता ही नहीं है, तू तो चलता ही रहता है, मचलता ही रहता है, तेरी स्पीड कितनी है हम देखते हैं, चल आजा तुझको हम 25 पक्ष में घुमा देते हैं। प्राणनाथ जी ने उस मन को 25 पक्ष में घुमा दिया, लेकिन उससे पहले क्या किया, उस मन को संयमी बनाया, उस मन को भाई बनाया प्राणनाथ जी ने, तभी वो मन 25 पक्ष में घूमने में समर्थ हो जाता है प्यारे सुंदर साथ जी। क्योंकि शास्त्र कहता है धैर्यम यस्य पिता क्षमास्य जननी शांति स्थिरम गेहिनी सत्य सुनुरयम दयास्य भगिनी भ्राता मन संयम। ये जो मन है, जो संयमी मन है, असंयमित मन अगर हमारे पास है, ये तो धुंधुकारी बराबर का है।
अगर संयमित मन हमारा हो गया तो ये संयमित जो मन है ये हमारा भाई है, क्योंकि मन स्वयं कहता है जो मैं ना पहचान ही तिनको सदा सताऊं, लाख चौरासी डार के जन्म जन्म भरमाऊं। अगर ये मन धुंधुकारी हो गया तो ऐसा कहता है, अगर यही मन हमारा भाई हो गया, संयमित हो गया तो क्या कहता है, जिनको मैं पहचान ही तिनका हूँ मैं सदा दास, अपने कंधे में बैठाए के पहुँचाऊं पीयू के पास। प्यारे सुंदर शाह जी, कितना सरल है साधन, हमारे अंदर ही कहीं ढूंढने जाना नहीं पड़ता है। हजारों हजारों वर्ष तक ठाड़ेश्वरी उर्देश्वरी खड़ेश्वरी कुछ होना नहीं पड़ता है। प्राणनाथ जी ने सरल तरीके से, क्योंकि प्राणनाथ जी स्वयं कहते हैं इस शरीर को दुख देना नहीं है, आसान से सरल तरीके से जो अपने पास उपस्थित है, जो अवेलेबल है, उसी साधन के जरिए प्राणनाथ जी महाप्रभु हमें परमात्मा तक, हमें परम धाम तक पहुंचने का ये सरल उपाय प्राणनाथ जी ने बता दिया। सुंदर शाह जी, तो हम आशा करते हैं आप लोगों को भी प्राणनाथ जी का ये तरीका पसंद आया होगा और आप लोग भी जीवन में अवश्य ही इसको अपनाने का स्टार्ट करेंगे, चालू करेंगे। इस मार्ग को अपनाकर सरल तरीके से परमात्मा की दुल्हन अगर आप बन जाएंगे, जीव के यात्रा से आप सखी के यात्रा तक पहुंच जाएंगे, मोह सागर के यात्रा से आप मेहर सागर की यात्रा तक पहुंच जाएंगे। इन्हीं शुभ भावना शुभ कामना को रखते हुए मैं मेरे शब्द को यहीं पर विराम देती हूँ। बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। सदगुरु।
सुनियो वाणी सुहागनी होती जो अकथ अगम, सो वितक कहूँ तुमको उड़ जासी सब भरम, उड़ जासी सब भरम। सुनियो वाणी सुहागनी। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की। परमादरणीय सुंदर साथ जी, सर्वप्रथम परात्पर परात्पर अक्षरातीत धामधनी श्री राजश्यामा जी के पावन चरण कमल में प्रणाम करते हुए यहाँ उपस्थित परमादरणीय गुरुजी के पावन चरण कमल में प्रणाम करना चाहता हूँ एवं उपस्थित संपूर्ण सुंदर साथ जी आप सभी को प्रेम प्रणाम का अभिवादन करना चाहता हूँ। प्रणाम।
महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी महाराज की वाणी को हम प्रत्येक दिन पठन मनन निधिध्यासन करते आ रहे हैं। उसमें से आज मैं महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी महाराज प्रणीत श्रीमद् तारतम्य सागर ग्रंथांतर्गत श्री कलश ग्रंथ हिंदुस्थानी से कुछ चिंतन करने जा रहा हूँ। तो धामधनी श्री राजजी महाराज ने जब यह सुंदर सृष्टि की रचना अपने शतंश अक्षर ब्रह्म के द्वारा स्वप्निक रूप में किए, तो सृष्टि के आदिकाल से ही, मानव सभ्यता के शुरू से ही आज तक संसार में इस सृष्टि को सभ्य रूप में, सुसंस्कृत रूप में संचालन हेतु बहुत सारे ऋषि महर्षि इस संसार में आए और अपने अपने अनुभव के, अपने अपने साधना पथ को उन्होंने अक्षर अक्षरशः लिख करके शास्त्र के रूप में रचना किए। तो आज तक संसार में जितने भी ऋषि महर्षि सब आए एक मानव सभ्यता को सुसंस्कृत ढंग से आगे बढ़ाने के हेतु और मनुष्य को सभ्य रूप में सहजता पूर्वक जीवन संचालन हेतु इस संसार में आए। तो उन सब साधु आए, लेकिन शास्त्र की रचना इस प्रकार हुई कि Mahamati Prannath Ji महाराज कहते हैं कि अपनी मत ले ले साधु बोले शब्द भय अपार, बहुत शब्द को सब अर्थ न उपजे याव यावल सुपन धुतार। Mahamati Prannath Ji महाराज कहते हैं कि अपनी मत ले ले साधु बोले शब्द भय अपार। आज तक संसार में जितने भी साधु संत सब आए, वो सबने अपने अपने मत के हिसाब से, अपने अपने साधना क्रम के हिसाब से, अपने अपने हिसाब से जो साध्य तत्व तो पकड़े, जिस जिसको प्राप्त किए उन्हीं के विषय में रखे उस शास्त्र में। तो आज तक शास्त्र की रचना इस प्रकार हुई कि जिस प्रकार आज कोई भी व्यक्ति के हम शादी में जाते हैं तो वहाँ का दुल्हा चाहे जितना भी काला कलूटा हो, लेकिन यशोगान उसी का होता है। इस प्रकार शास्त्र में शास्त्र लिखने वालों ने इस प्रकार रचना की है कि जिसका साथ में उनका संगत हुआ उसी के विषय में चर्चा करने लगे। इस हेतु से पुराणादि ग्रंथ की संख्या बहुत बढ़ी। वेद ही चार बनाए गए और फिर उसके बाद महाभारत में एक लाख श्लोक, उसके बाद सत्रह पुराण, इन सब अठारह पुराण तो बाद में लिखा गया। जब सत्रह पुराण लिखे तो तहाँ तक में वेदव्यास जी ने इसी प्रकार रचना की जिस प्रकार अभी मैंने बोला कि जिसके शादी में गए उसी का यशोगान करते रहे। तो बाद में जाकर के असली धर्म का निरूपण करने हेतु भागवत धर्म का निरूपण किया गया। भागवत में वेदव्यास जी कहते हैं कि धर्म प्रोज्झित कैतवोत्र परमो निर्मत्सराणाम सताम। मैं निर्मत्सर धर्म का निरूपण इसी भागवत में कर रहा हूँ, अर्थात आज तक कपट धर्म का निरूपण भी किया हूँ अन्य ग्रंथ में।
अब इस प्रकार शास्त्र की रचना हुई और इन सब शास्त्रों ने मनुष्य को एक सुलझा हुआ जीवन जीने तो नहीं दिया, बल्कि और ज़्यादा उलझा दिया। तो इस विषय में इतने सारे शास्त्र रचना हुए, लेकिन फिर भी सब शास्त्रों में, सब धर्म ग्रंथों ने, सब संतवाणियों में एक ऐसे भविष्यवाणी हर किसी ने किया कि बाद में जाकर के एक पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की सत्ता को लेकर के, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को आवेश शक्ति को लेकर के एक ऐसे कोई महापुरुष आएंगे जो इस संसार के सारे उलझनों को मिटा करके एक सद्धर्म का निरूपण करेंगे और सतमार्ग का, सतपथ का प्रदर्शन करेंगे।